नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने पीएफ को ऑनलाइन एडवांस क्लेम कर सकते हो और क्लेम करके अपने पैसे को अपने अकाउंट में मंगवा सकते हो। दोस्तों देखिए, सबसे पहले आप सभी को बता दूं कि पीएफ को एडवांस क्लेम करने के लिए आपको किस किस चीज़ की ज़रूरत होती है। दोस्तों देखिए, अगर आप अपना पीएफ ऑनलाइन क्लेम करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जिस चीज़ की ज़रूरत होती है वो होती है आपका यूएन नंबर एक्टिवेट होना चाहिए और आपके पास आपके यूएन नंबर का पासवर्ड भी होना चाहिए। साथ में ही आपके जो यूएन पोर्टल है उसमें आपका केवाईसी होना चाहिए आपके बैंक का, तभी आप अपने बैंक में पैसे मंगा पाओगे। तो सबसे पहले आपका क्या क्या जरूरी है, आपका यूएन एक्टिवेट होना चाहिए, यूएन का पासवर्ड होना चाहिए और उसमें आपका केवाईसी भी होना चाहिए। तीसरी जो चीज़ है वो है कि आपके पास आपने जिस बैंक की केवाईसी कर रखी है अपने यूएन में, आपके पास उस बैंक का पासबुक या चेकबुक होना चाहिए। अगर आपके पास पासबुक है तो पासबुक क्लियर होनी चाहिए। अगर एडवांस भरते हो तो आपको मोहर और सिग्नेचर की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन आप फुल एंड फाइनल भरते हो तो आपको मोहर और सिग्नेचर की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपके पास चेकबुक है तो चेकबुक में आपका नाम लिखा हुआ होना चाहिए जो कि आपके पीएफ में। अगर आपके पास बिना नेम प्रिंटेड चेकबुक है तो आपका जो है क्लेम सेटल नहीं होगा, रिजेक्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और मैं आपको बता देता हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन की मदद से जो है अपने पीएफ को ऑनलाइन क्लेम कर सकते हो वो बहुत ही आसानी से। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आ, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आगे भी मैं ऐसी जब भी पीएफ की कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत के तुरंत मिल सके। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैं पीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका हूँ, जिसका लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहाँ पे क्लिक करके सीधे इस वेबसाइट पे आ सकते हो। यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, सबसे ऊपर अपना यूएन नंबर फिल करना है, उसके नीचे आपको अपना पासवर्ड फिल करना है, कैप्चा फिल करके जल्दी से आपको लॉगिन कर लेना है। मैं जल्दी से दोस्तों लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने लॉगिन कर लिया है। लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे आना है। इसके बाद आप सभी को देखना है कि आपको किस कंपनी का पीएफ भरना है। मानिए किसी बंदे ने दो कंपनी में, किसी बंदे ने तीन कंपनी में काम कर रखा है, तो उसको किस कंपनी का जो है पीएफ फिल करना है। यहाँ पे आपको सारी कंपनी दिखा देगा। तो यहाँ पे आपको उस कंपनी का नाम देख लेना है जिसका भी आपको पीएफ भरना है, ताकि जब आप क्लेम करो तो आपको भूल ना हो। उसके बाद आपको यहाँ ऊपर ऑनलाइन सर्विसेज पे जाना है, उसके नीचे आपको क्लेम वाला ऑप्शन मिल जाता है, उस पर क्लिक कर देना है। फिर क्या करना है, आपका जिस भी बैंक का केवाईसी हुआ हुआ है उस बैंक का जो अकाउंट नंबर है यहाँ पे फिल कर देना है, ताकि आपका अकाउंट नंबर वेरीफाई हो सके। अब यहाँ पे मैं जल्दी से अपना अकाउंट नंबर फिल कर लेता हूँ। अकाउंट नंबर फिल करने के बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई वाले जो ऑप्शन है उस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। फिर आपको नीचे की तरफ प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पे क्लिक करना है, जिससे कि आपका जो क्लेम है वो प्रोसीड होने के लिए चालू हो जाएगा।
और यहाँ पे ये थोड़ा सा वेरिफिकेशन लेगा और उसके बाद एक पेज खुल जाएगा जहाँ पे लिख के आएगा आई वांट टू अप्लाई, आप किस चीज़ के लिए अप्लाई कर, करना चाहते हो। तो अगर आपने लास्ट कंपनी में रिजाइन नहीं दे रखा है तो आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ Advance का ऑप्शन आएगा, तो आपको Advance सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप देख सकते हो ऊपर अभी सर्विस का ऑप्शन आया, तो वहाँ पे सर्विस आपको कौन सी कंपनी का भरना है उसका भी सिलेक्ट कर लेना है। उसके नीचे आपको सिलेक्ट करना है आपको किस चीज़ के निकालना है, मतलब किस चीज़ के लिए आपको अपना पीएफ निकालना है। तो यहाँ पे आप रीजन देख सकते हो, बहुत सारा रीजन है। यहाँ पे आप रीजन जो है वो जो भी रीजन है आपका वो दे सकते हो। तो मैंने यहाँ पहले कोविड के लिए निकाल रखा है, तो इसीलिए मेरे में अभी कोविड का ऑप्शन नहीं आता है। अगर आप फर्स्ट टाइम भरते हो तो कोविड के लिए भरना, क्योंकि कोविड में जल्दी आ जाता है। तो मैंने यहाँ पे कोविड कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउस वाला ऑप्शन दे दिया है। उसके नीचे क्या करना है, आपको अपना अमाउंट फिल कर देना है। फिर उसके नीचे आपको अपना एड्रेस फिल कर देना है। आप प्रेजेंट या परमानेंट कोई भी एड्रेस जो है वो फिल कर सकते हो। तो जल्दी से मैं अपना एड्रेस फिल कर लेता हूँ। एड्रेस फिल करने के बाद आपको क्या करना है, upload scan copy of chequebook और एंड पासबुक, मतलब आपको अपने चेकबुक और पासबुक का जो यहाँ पे कॉपी अपलोड करना है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपका जो चेकबुक है और या फिर पासबुक है उसकी जो साइज है वो 100 से 500 केबी के बीच में होनी चाहिए। 100 से 500 केबी के बीच में अगर नहीं होगी तो ये अपलोड नहीं लेगा और आपका क्लेम आगे नहीं होगा। तो आपको उसको 100 से 500 केबी के बीच में ही रखना है। और ये भी ध्यान रखना है कि अगर चेकबुक है तो चेकबुक पे आपका नाम भी लिखा हुआ होना चाहिए। फिर आपको नीचे एग्री वाले ऑप्शन पे क्लिक करके गेट आधार ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप गेट आधार ओटीपी पे क्लिक करोगे, आपके रजिस्टर आधार कार्ड वाले नंबर पे एक 6 डिजिट का ओटीपी जाएगा, जो कि आपको यहाँ पे फिल करना है। मेरे नंबर पे ओटीपी आ चुका है, मैं जल्दी से यहाँ पे अपना ओटीपी जो है वो फिल कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अपना ओटीपी फिल कर दिया है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको क्या करना है, validate OTP and submit claim form पे क्लिक कर देना है। आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे आपका जो है अगर ओटीपी सही है तो आपका क्लेम जो है सबमिट होने लग जाएगा और कुछ ऐसा हो जाएगा, मतलब नया लिख के आ जाएगा OTP has been verified, e KYC update and PF advance claim form submitted successfully, मतलब आपका जो है क्लेम सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। उसके बाद आपको एक ऐसा पीडीएफ दिख जाएगा, आप चाहो तो इसको सिलेक्ट, अ, मतलब सेव भी कर सकते हो, प्रिंट करना चाहो तो प्रिंट भी कर सकते हो। बाकी ये आपके जो यूएन है उसमें हरदम ही सेव रहता है, तो इसको आपको प्रिंट या सेव करने की कोई ज़्यादा ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, साथ में ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आगे भी आपको ऐसे ही पीएफ से रिलेटेड वीडियो देता रहूँगा। दोस्तों वीडियो में अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, साथ में ही डिस्क्रिप्शन में मेरा कॉन्टैक्ट डिटेल भी मिल जाएगा, तो आप मेरे से कॉन्टैक्ट करके भी पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।